जै मसीगी दोस्तों, आज की स्वरग्य मन्ना का भाग हमने लिया है बचन सहिता की पुस्तक, उसका चोतिस्वा अध्याय और उसका चोथा पत पत कहता है मैंने यहवा से मांगा और उसने मुझे उत्तर दिया और मेरे सब भे से मुझे छुटकारा दिया धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए परमेश्वर से मांगना, परमेश्वर के करीब जाना, परमेश्वर की उपसित्री को महसूस करना मेरे भाई, मेरे बहन ये तब होता है जो परमेश्वर का सुख, परमेश्वर की आजादी हमारे साथ होती है लेकिन वचन कहता है कि मेरे भै से उसने मुझे छुटका रा दिया परमिशर कभी नहीं चाहता इशु कभी नहीं चाहता कि हम भै के साथ अपने जीवन को गुजारे भै हमारे अंदर हो चुकि जब तक भै हमारे अंदर रहेगा हम परमिशर को जान नहीं सकेंगे हम परमिशर को पहचान नहीं सकेंगे हम उसके करीब नहीं जा सकेंगे अब सोचिए मेरे दोस्तों जब हम इशुमसी में नहीं थे जब हम उस पिता को नहीं जानते दे जिसकी हम संतान है तो हम उसे डरते थे हम डरते थे कि हम कैसे प्रात्रा करेंगे हम डरते थे कि हमने आज प्रात्रा नहीं की हम आज नहाए नहीं आज हमने अगर्बत्ती नहीं की आज हमने वो काम नहीं किया लेकिन परमेश्वर कहता है उस बहे की आत्मा को निकालता है क्योंकि उसने हमें डर की आत्मा नहीं दी है उसने हमें आजादी की, सुख की, शान्ती की आत्मा दी है प्रेम की आत्मा दी है वो प्रेम जो परमेश्वर का है वो हम में है इसलिए वो कहता है कि मैं तरी संतान हूँ जब हम प्रभू में आए जब मसी में आए ताम हम ने जाना कि हम परमेश्वर की संत्तान है इश मसी के दोारा हमने जाना कि वह कौन है वो प्रेम है इसली PARMे बाइबल मेरे लिखा हुआ है कि तीन सो पैसट बार उसने कहा है मत डरो मैं तुम्हारे साथ हूँ दोस्तों ये डर ही हमें परमेशर से दूर करता है ये डर हमें परमेशर की उपस्ति को अपने अंदर लाने नहीं देता है शैतान का ये हतियार है शैतान इसलिए हमारे अंदर डर डालता है रोज हर सुबह शैतान आपके कान में आकर कहता है कि तेरे भविशी का क्या होगा, तेरे बच्चे का क्या होगा, तेरी पतनी का क्या होगा, तेरी सहत क्या होगा, जो बेमारी तेरे अंदर उसका क्या होगा, जो नौखरी तू कर रहा है, उसका क्या होगा, तेरा भविशी क्या है, शैतान आपके मन में डर डालता है, और ये इशुमसी का चुना हुआ और प्यारा चेला था पत्रस ने पहचाना इशुमसी को जब इशुमसी ने पूछा कि भई मैं तुम बताओ मैं कौन हूँ तु पत्रस ही था जिसने कहा था कि तु परमिश्व का पुत्र है तु मेरा मसीया है लेकिन वही पत्रस इशुमसी को पहचानने से इंकार करता है वो कहता है मैं नहीं जानता हूँ इसको वो कौन है मैं नहीं जानता हूँ मैं इसके साथ नहीं था वो डर गया यानिके सूचिए दोस्तों की वो डर हमें कितना पाप में डाल सकता है वो डर हमें प्रभू से दूर कर सकता है इसलिए कोई भी डर हमारे जीवन में काम न करे कोई भी डर चाहे नौकरी जाए, चाहे धंदा चले चाहे हमारे बच्चे कैसे भी हो लेकिन परमेश्वर का लेकिन शैतान का डर हमारे अंदर रही आना चाहिए हमारे जीवन में प्रभू की उपस्ति है हमारे जीवन में परमेश्वर की शक्ति है हमारे जीवन में परमेश्वर का प्रेम है इसलिए रोमियो आठ टाइस कहते है कि जो परमेश्वर से प्रेम करते है उनके लिए हर बात अच्छाई ही उत्पन्न करती है वो हर बात परमेश्वर की ओर से है जो हमारे जीवन में हो रही है क्योंकि परमेश्वर के हम हैं, परमेश्वर ने हमें चुना है और परमेश्वर की आत्मा हम में वास करती है इसलिए मेरे भाई, मेरे दोस्त, हमें डरना नहीं है हमें चंता नहीं करनी है इश्यू की शान्ती हमाने साथ है वो शान्ती का राजकोमान हमाने साथ है और वो हमारा पिता है धन्यवाद पिता परमेश्यर इसलिए विश्वास के संग सजग होकर दृता के साथ, शान्ती के साथ खुशी के साथ, उन मास के साथ उस सब के साथ हमें अपने दिन की शुरुमात करनी है और ये जीवन बिताना है धन्यवाद पिता परमिश्य आई दोस्तों हम प्रात्रा करते हैं पिता परमिश्य तुम महान है तुन्हें हमें डर की आत्मा नहीं दी है हम शैतान को पहचान गए है हमारे अंदर अब डर नहीं तेरी उपस्ती है हमारे अंदर शान्ती है हमारे अंदर सुक है तेरी सुरक्षा है तेरा आशीश है और तेरी आत्मा हमारे अंदर है जो हमारी साहता करती है हर पल, हर शन कि हम किस तरीके से जीवन को बिताएं धन्यवाद ऐसा ही हमारे जीमन में चले परमेशर क्योंकि तुम आने वाला है तेरी योशना ए धर्टी पर सिद्ध होने वाली है वो पल आ गया है धन्यवाद परमेशर हमाशा के साथ उस पल का इंतजार करते हैं और सहाथ के साथ उस अनुगरे के सिंगासर के सामने खड़े इश्यो मसी के नाम से मांगते हैं एमें